हेलो टुडेन्ट, हमारे YouTube चैनल एक्षनेड एक्षणेट एक्षाट में मैं विवे एक आप फिट से स्वागत करता हूँ दोस्तों, जैसा कि UP Board द्वारा जो है High School वाले बच्चों का जो OMR पत्रक होता है वो बिल्कुल जारीक कर दिया क्या है UP Board के official website पर आपको पूरी तरीकेस आपको भर करके सिखाने वाले हैं ताकि आप किसी भी तरीकेस जो है आप बोड एक्जामें OMR सीट पत्रक भरने कोई भी गलती मत करिएगा नहीं तो आपका 20 अंका कोशन आपका पत्रक आपका जो यह OMR सीट है यह आपका चेक नहीं होगा और आपको नंबर भी नहीं मिलेगा ठीक है तो सबसे पहने बात कर लेते हैं दो सब कुछ आज के वीडियो में अच्छे से डिसकस करेंगा आपको बताएंगे जिते ही प्यारे बच्चे हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं आप सभी इस वीडियो को लाइक कर देजेगा और सभी वीडियो को हर वो बच्चों तक शेर करने की कोशिश करिए पहुचाने की कोशिश करिएगा ताकि ये वीडियो सभी बच्चों तक पहुच जाए ताकि जितने ही बच्चे ओए मार्चीट के बारे में नहीं जाने और कैसे भरना है सब को जो है आज की वीडियो में कर दिजएगा ताकि जितने भी इंपोर्टेंट क्लास के नोटिफिकेशन वह आपको मिलती रहे साथ में दोस्तों जो बताते हैं चले वोट एक्जाम के लिए उतना आपको त्यारी करते हुए आगे बढ़ने हैं दोस्तों टेलिग्राम से और वाट्शप ग्रूप से भी सब कुछ हम वीडियो के मात्यम साब सभी को बताते रहते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास तो दोस्तों UPMSP.edu से जो ये नोटिस जारी किया गया पहले हम नोटिस को बताएंगे उसके बाद हम भरना सिखाएंगे ठीक कौन से OMR सीट मिला है आपको तो यहाँ आ आ गया है कि सूचना जो आए कि वर्ट से 2030 के हाई स्कूल बोर्ट परिच्छा में प्रत्यक विसाय के प्रश्ण पत्र में 20 अंकों को वस्तु निष्ट प्रश्णों के उत्तर OMR सीट पर अंकित किये जाने के संबद में पूरों में निर्देश दिये जा चुके हैं जैसा क इसे क्रम में विगत वर्ट से 2021 में विद्यालों की कर्शनों की ग्रीफ परिच्छा में भी इस सीट का यानिक OMR सीट का भी यूज हुआ था ठीक है आगी सीम कहा गया कि OMR सीट पर प्रश्ण तर किस प्रकार से अंकित किये जाएंगे इस संबंद में वर्ट से 2030 के हाई स्क वर्ट परिच्छा में प्रियोग में आने वाली OMR सीट का नमूना आयों इसे भरे जाने हैं तू परिशत की बेवसाइड यूपीट, MSP.edu.in पर उपलब्त करा दिया गया है अब यह देखें वहीं से हमने इसको डाउलोड किया हुआ आए बच्चों अब हम आपको सीखात अच्छे से देखेंगा और बिल्कुल आपको यहाँ पर गलत नहीं भरना है ध्यान समझेगा क्योंकि वह दोस्तों इसमें बहुत कुछ नोटीस यहाँ जारी किया गया है तो पहले ध्यान से अपना यह OMR सीट देख लिए ध्यान से देखेंगा क्या यहाँ लिखा गया है कि Board of High School and Intermediate Education UP ठीक है तो हाला कि यहाँ फिलाल High School वाले बच्चों के लिए है यह है ठीक है ओयमार उत्तरपत्रक High School परिच्छा दोजा तेज के लिए बिल्कुल ऐसा है आपको मिलेगा अब दोस्तों यहाँ पर देखेगा जीला कोड या ना ठीक है जीला कोड और ना तो यहाँ पर क्या होगा हो सकता है कि आपको भरने के लिए मिल जाए तो जीला कोड जो रहेगा तो आप इस तरीके से जीला का कोड डालेंगे डैस दे करके यहाँ पर जो है आपके जीला कोड और नाम क्या है आप जिस जीले का जीले में है उनका नाम डालना होगे जैसे आग इस पत्र में आपको केंदर कोड रहेगा सबसे पहले वह आपको मिल जाएगा तो आपको केंदर कोड यहां इस तरीके से आपको भरना होता है तो आपको भरना पड़ेगा ठीक है इसके बच्छों यहां को आजाता है आपका अनुक्रमांग तो अनुक्रमांग को आप बिल्क ठीक है अब बच्चों ध्यान समझेगा यहाँ पर 21 का आपको code डालना पड़ेगा जो code है वो आपको लिखना पड़ेगा जैसे कि यहाँ पर paper में आप देख पाएंगे यह हमने यहाँ पर लिया हुआ है यह 2022 का अंग्रेजी का कक्षा 10 का अंग्रेजी का यह paper हमने यहाँ पर main page लिया हुआ है ठीक है तो यह जो paper का code है 970 यह इसका paper का code होता है तो यहाँ पर भारा रहेगा तो ठीक है नहीं तो आपको यहाँ पर 27 code आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा और कौन सा है आपका subject किस subject याणि किस विशय का paper देंगे वो आपको यहाँ पर भरना पड़ेगा अगर हिंदी का देंगे तो हिंदी का अंग्रेजी का गड़ित का महत का समझे भी गया है जो भी आप देंगे यहाँ आपको यहाँ पर बिल्कुल लिख देना अब चलिए आगे आप बात करें प्रशन पत्र संख्या अब आपसे पूछा प्रशन पत्र संख्या क्या होती है ताही बच्चों आपको यह भी सिखा देते हैं अब बच्चों यहाँ आप देखेगा प्रशन पत्र संख्या यह देख सकते पड़ेगा आठ सो सत्रा यह बिल्कुल अंग्रेजी का पेपर 2022 का हमने लिया हुआ है इसी तरीकी से मिलेगा आपको पेपर भी तो 817 यहाँ पर भर देना है आपको प्रशन पत्र संख्या में आपको भर देना है चलिए बच्चो इतना अगर हो गया है तो हम आगे आते हैं अब यहाँ आप देखएगा कि प्रशन पत्र मार दया सेरिज जो आपका पेपर उसमें जो आपका संकेतां का है उसको भरने के लिए आप पूछ बोला हुआ है कि पहला आक्षा आपको यहाँ पर भरनें तो चलिए बच्चो हो पेपर के मातिम से आपको यह भी सिखाते है तो देखिएगा ये तो अपने भर दिया अब ये इसी को आपको मारका पूछा हुआ तो यहां पक्या है 817 A-N है तो A-N जो है आपको यहां पर भरेगा दियान सुनेगा बच्चो दियान समझेगा इस गोले को ऐसे भरना है कि इस गोले से बाहर आपको आना नहीं चाहिए और अच्छे से भरा हुआ जैसे यह भरा हुआ है तो यहाँ हमें फिलाल तो यह नहीं दिख रहा है। यहाँ आप नीचे आप दिख गया। यहां आप लिख साथ यहाँ हो Гलतियांगे तो आप देख सकते हैं संकेतांग हमने भर दिया यहाँ पता तो इसको यहाँ गोला कर दिया यहाँ मिला तो यहाँ कर दिया इस तरीके सब को यहाँ पर कर देगे चली अब बच्चों यहाँ देखेगा कुछ यहाँ आपको नोटिस दिया है यूपी बोर्ट के तरब से यहा आपका गलत माना जाएगा या भी बच्चों यहाँ देख पाएंगे कि यह इतना इतना तो भर दिया गया बीच में छूटा हुआ तो यह भी आपको नहीं करना यह भी आपका गलत माना जाएगा अब देखेगा यह गोला है मैं मालेते C आपसर C में आप थोड़ा से इस तरी भर देते और यह खाली हुआ है आपको भरे नहीं ठीक से यह भी आपका अंसर मानोगा तो गलत तरीका कौन-कौन से इस तरीके से भी आपको नहीं पर ना इस तरीके से टिक भी नहीं करना और ऐसे नहीं परें और इस बिंदू टाइप का नहीं लगा कर छोड़ना और एक किनारे नहीं बना इस तर बीधी जो ही आपका गलत मना जाएगा ठीक है तो अब सही बीधी कौन कौन से मना जाएगा तरीका ध्यांसन यह बच्छो जैसे कि आपने पाहले question का जो भी answer आपने answer पाया और C कि C हमारा अच्छा है तो C को देख सकते किस तरीके से यह भरा गया है बिल्कुल गोले में के अंदर तो ऐसे ही आपको भर देगे अब दूसरे question का आपका B अपसान है तो इस तरीके से भर देना C है तो ऐसे D है तो C है तो S, D है तो S, D है देख सकते बचो कितना प्यारा सानुशाल भरा जाए बचो इसका अगर पीडियाप चाहिए ठीक है तो इसी वीडियो के हम डिस्क्रिप्शन बाक्स में इसका पीडियाप का लिंक दे देगे आप सभी इसको डाउनलोड करके देख भाएंगे कैसे हमें भरना है सिख लिजिएगा आप अच्छे से ठीक है आगे बढ़ते हैं तो अब आपको कहां पर भरना देख सकते हैं 20 कोशन का आपको बहुबी कर्पी मिलने वाला है तो कोशन नमर एक से ले करके कोशन नमर 20 आपको यहां पर है अब A, B, C, D करके 4 आपसन आपको सभी में मिल जाते हैं जो आपको अंसा सही लगता है उसको आ अपको यूज करना है वह आपको बलेक कोसिस करियांगो बलेक यूज करने के लिए ठीक है फेसको आप बलू कर दो綁ग सकते हैं लेकिं आप बाल भाल भी में होना से बिल्कुल तो बिल्कुल आपको मत भरिए गा ठीक है, अब पचल आपको बर कर इसको यह अपको नमर ठीक है तो अब यहां पर दो बच्चों देखिएगा कैसे भरना है ध्यान समझेए इस तरीके से इसको बोला भरना है बाहर नहीं जाना है ठीक है अब जैसे दूसरा का भी आपका सही हो जाता है दूब बी को आपके इस तरीके से बाहर कर आपको सिखा रहें इस रेड के आपको ऐसे करके जो है अच्छे से जो है आपको गोला जो है भर देनी हालां कि इसमार्ट पोलिया है थोड़ा सा भरने में प्राब्लम लिए लेका आप पैंस से भरेंगे तो चीज़ें सही भरेंगे ठीक है अब जा आपके आपको अशां जहीए नहीं बाहर नहीं जाना ह और बीच में भी आपको color अच्छे से होना चाहिए, छूटना नहीं चाहिए तो आपको question जो है, वो नहीं check हो पाएगा, क्योंकि दोस्तों computer से आपको OMRC check होगी, इस चीस को आप सभी बच्चे जो है, बहुत ही प्यारत से ध्यान देगे, तो बच्चो इस तरीके से आपको ग complete करेंगे, चली, अब आपको गोला भरने आगे, आप कुछ और point है जो उसको हम आपको सिखा देते हैं, ठीक है, अब चलिए बच्चो, अब यह माले तो यह आपने answer भरते हैं, और क्या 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 आपको भरना है, अब यहाँ पर देखेगा, यहाँ पर कहा है कि चित्र कला आप बीस है हेतू, दोस्तो अगर आप चित्र कला में अगर आलेखन भाग है आपका, तो आप इसको इस तरीके से गोला भर लेंगे, ज़ादातर बच्चो का यहीं होता है चित्र कला में, तो इस तरीके से भरेंगे, और प्रज्द्यों की भाग नएगा तो आप सेकेंड वाले को color करेंगे और संगीत वातर भी से ये तो जो बच्चे रहेंगे तो तबला ये मिर्दक भाग जो रहेंगा तो इसमें आप ब्लेक को गोला करेंगे और जो बच्चे का subject सीतार वीड़ा आई ये इस तरीके सरे तो ये भरेंगे अगर ये subject आपका नहीं paper इसका दे रहे हैं चलिए बच्चो और हम आपको सिखा देते हैं यहां पर बात कर लेते हैं ठीक है तो यहां पर बच्चो बात कर लेते हैं तो अगर हम बात करें तो फिक अब यहाँ देखिएगा परिचार्थी का हस्ताक्षर, जैसे कि मेरा नाम विवेख है, अगर आपका जो भी नामं है तो आप क्या भरेंगे, आप यहाँ पाप अपना हस्ताक्षर करतेंगे, ठीक है इस तरीके से, अब यहाँ जो है कख्ष निरख्षर के हस्ताक्षर, जो आपके कशली रक्षण में, यानि कि जो आपके क्लासरूर में जो टीचर का आइडी कर रहे होंगे, वो यहाँ पर अपना सिंग्नेचर करेंगे, और यह है दोस्तों किंद बिवस्थाफ़क की मोहर, यानि कि दोस्तों जहाँ पाप पेपर देंगे, वहाँ का आल्रेडी म सिंग्रेचर लगा हुआ रहेगा, इससे आपको कोई मतलब ने, यहाँ पर आपको सिंग्रेचर करने है, बस इतना ही आपको यहाँ पर करने है, चलिए बच्चों और आगे बढ़ते हैं, यह आपका कटिंग है, यह हो सकता है कि आपको इस पे नंबर आपका चड़े, जो क इस, इस चीज़ लगा बताएं डाइप, इसमें गुच्ट करने है, बाकिश्यक कोड आपका जिसका पेपर आप यहां भरेंगे प्रश्रपत संख्याप बच्चों यहाप भरेंगे ठीक है और यहाँ प्थी प्रश्रपत नमार का सेरी जो रप्ल्पिन बच्कों बदाए था कि इससे और इससे आपको कोई मतलब नहीं है तो बच्चों इतना इसी तरीके से आपको बिल्कुल यहाँ पर भरनी है किसे भी बच्चों को कहीं पर भी प्राब्लोम होती है आप बिल्कुल हमें कमेंट बॉक्ष और कमेंट करके पूछ सकते हैं कोशिस किये हैं कि सभी बच्चों का ये OEMR सेट जो है भरना अच्छे से आ जाए ताकि आप बोट इग्जामे किसी भी तरीके से गलती ना करें क्योंकि दोस्तों यहां पर UP बोट की तरब से ये नोटिस जारी किया गया सभी बच्चे ध्यान समझेंगे कि OEMR उत्तर पत्रक से सही गोले को गहरी निसान से भरी अब अच्छे आप देखेगा या तो जो OEMR सेट पत्रक आप जो भरेंगे या तो आपका काला पेन होना चाहिए ठीक है या आपका नीला पेन होना चाहिए और नीला या काला में कौन सा पेन होना चाहिए आपका बाल पन यानि कि डार् पत्रग में दियेगे क्रमांग के सामने संबंदित गोले में निसा लगा कर दीजिये हर प्रस्षे के चार वीकलब आपको दियेगे हैं जैसा कि बच्चों यहाँ आपको अमने बताया कि एक कोशन का आपके चार वीकलब दियेगे जो भी question आप पढ़िए पाला पढ़ने पाला जो answer समय है उसके just सामने आप भरिएगा आगे पीछे कर देंगे तो question का answer आपका गलत हो जाएगा ठिक है चलिए इसके बाद दूसरा point के लिए रोगे तीसरा point कहता है कि OMR पर सवी प्रविष्टिय सावधारी पुर्वक भरे उ आपके OMR जो चेक नहीं होगी तो बिल्कुल सही सही करके आपको भरनी है ठीक है और दोस्तों इसको आपको बिल्कुल आसान तरीकी ऐसा नहीं कि आपने गलत कर दिया फिर उसको वाइटनर लगा फिर दूसरे वाले गोले को भरे ऐसा बिल्कुल आपको नहीं करनी है आपक प्रते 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 का उत्तर के वल एक अहीं गोले में गहरा तता पूरा निसान लगा कर दीजिये जैसा कि प्रिश्ण संक्या एक मेर दर्शाया गया तो बच्चो आपको गोला भरना में आपको सीखा है जस्ट उसी तरीके साब को भरना है चटा पॉइंट कहता है कि उत्तर के लिए दिये के सही गोले में निसान लगा उत्तर पत्रक पर अने कहीं कोई निसान न लगा जहां पर आपको लगता है कि यहां में भरना है बस वहीं आपको करना और कुछ भी उसमें calculation या कुछ भी बेन आपको नहीं चलानी है सता point कहता है कि प्रश्वपत यानि मार्का सिरीज के अंतरगर प्रश्वपत उपर अंकेत प्रशरपत्र संख्या के साथ ब्रेकेट में अंकेट उसका मारका यारी सिरीज जो अंग्रेजी के दो बड़े अच्छोर जैसे ए बी तो जहाँ को हमने आपको ए यन दिखाया थे न संख्या उसी के लिए यहाँ पर बोला हुआ था हमने आपको भना भी सिखा दिया आगे बाल कर लेते अठवा कहता है कि कक्ष निरक्षक का यह दाई तो होगा कि वह अपने समुख ही प्रशरपत्र का मारका सिरीज चित्रकला जो भी है आप उसको भरवाए ठीक है अगर जो आपको इसमें नहीं समझ में आती है तो आप बिल्कुस कुछ छोड़े रहेगा आपके जो एक्जाम के समय जो आपके टीजर रहेंगा वो आपको बता देंगा और आप भर लिज़ेगा लेकिन गलत आपको नहीं बरना बच्चो ध्यान में रखेगा आगे दोस्तों नवा पॉइंट कहता है कि कधिपर प्रश्रपत्रों में उसके मारका सीरीज उलेक नहीं है अदेव इस प्रकार के प्रश्रपत्रों के संबल में उयम उत्तर पत्रत पर प्रश्रपत्र या मारका सीरीज में कुछ भी अंकित नहीं करना है ठीक है तो जो हमने आपको यूपी बोर्ट दोर यह जारी किया गया बिल्कुल ऐसे ही safe to same आपको आपके paper के समय भी आपको इसी तरीके से OMR seat मिलेगा और बिल्कुल ऐसे ही भरना है और ऐसे ही आपको paper भी देना है तो PDF बच्चों हम आपको workshop ग्रूप में भी share कर देंगे सभी हमारे प्यारे बच्चों जो है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुँचानी कोशिस करिया ताकि हर वो बच्चा इस वीडियो को देकर बोर्ट एक्जाम में OMR seat को अच्छे से भरना सिख जाए जो हमारे पच्चे चैनल पर पहली बार आप सभी का स्वागत है आप सभी चैनल पर स्क्राइब करके खंटी को दबाद दीजिएगा ताकि आने वाले समेक इंपोर्टेंट क्लासी नोटिफिकरिकर्स आपको मिलती रहे साथ में बच्चो आप टेली कराम वाट्शाप गुरुप से जुड़ जाएगा दोनों गुरुप का जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्सर वाक्ष में मिल जाएगा तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जएग जेपारादा